नमस्कार मित्रों अ, मेरा नाम अनिल पुंडीर है और मैं टावर तीन महोगनी में रहता हूँ माईवुड्स में। और ये वीडियो बनाने का ख़ास कारण ये है कि चार हज़ार लोगों तक एक मैसेज को पहुँचाना, लोगों को समझाना शॉर्ट टाइम में बहुत मुश्किल है। एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इशू चल रहा है N P C L multi point meter connection का सोसाइटी के अंदर। आज एन पी सी एल की टीम भी यहाँ पे आई थी और माईगेट के थ्रू जो है कम्युनिकेशन सी बी आर ई ने भेजा था सबको। कुछ रेजिडेंट्स वहाँ पे आए भी थे, काफ़ी रेजिडेंट्स आए थे। और आज की मीटिंग में तो खैर जितने लोग आए थे यूनानिमसली सबने कंक्लूड किया कि हमें एन पी सी एल का कनेक्शन नहीं चाहिए। उसके बहुत सारे रीजंस थे, बट ये चार हज़ार लोगों की सोसाइटी है, ये आ, कुछ लोगों का डिसीजन नहीं है, ये सबका मिल के डिसीजन होना चाहिए, मेजॉरिटी का डिसीजन होना चाहिए, इसलिए मैं ये वीडियो बना इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो बेसिकली कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं चाहता हूँ कि आप अपना व्यू पॉइंट खुद ही फॉर्म करें, मेरे व्यू पॉइंट से इन्फ्लुएंस ना हो, बट मैं अपना व्यू पॉइंट रखना ज़रूर चाहूँगा because I as an individual have few questions for this N P C L multi point connection. पहला कि एन पी सी एल कनेक्शन लेने से मेरा क्या फ़ायदा होगा, ये मेरा पहला पॉइंट है। सौ रुपये पर मंथ, दो सौ रुपये पर मंथ, पाँच सौ रुपये पर मंथ, है ना। ऊपर से एन पी सी एल बोल रहा है आप सत्रह हज़ार सात सौ रुपये मुझे और दो मीटर का। मैंने जब यहाँ पे पोजीशन लिया था उस टाइम पे ऑलरेडी मैं पैसे बिल्डर को दे चुका हूँ ये सब चीज़ों के लिए, मैं दोबारा क्यों पैसे दूंगा। और आप जो है एनुअल बिल को एनालाइज करके खुद देखिए अपने बिल को, single point versus multi point में क्या डिफरेंस आता है। मैं उसके डिटेल्स पे बिल्कुल नहीं जाना चाहूँ, मैं चाहूँगा कि आप अपनी वर्किंग खुद करें और खुद अपना व्यू पॉइंट बनाएं। क्योंकि मैंने जब आज एनपीसीएल से पूछा कि मेरा single point versus multi point में क्या डिफरेंस आएगा, क्या बेनिफिट होगा, उन्होंने बोला ये बताना हमारा काम नहीं है, हम सिर्फ अपना टैरिफ बता सकते हैं। So this point is unanswered. अगर मेरे को पता है कि मेरे को किसी चीज़ में कोई बेनिफिट नहीं है, नहीं दिख रहा मुझे कोई बेनिफिट, तो एज ए कंज्यूमर आप मुझे किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं कर सकते। मेरे पास जो एक तरह का कनेक्शन जो अभी चल रहा है वो चलता रहेगा एज यूजुअल। नंबर दो पॉइंट मेरा, हमारी सोसाइटी में छः हज़ार फ्लैट्स हैं, आज चार हज़ार के आसपास की ऑक्यूपेंसी है, कल को दो हज़ार और आ जाएंगे। अगर ऑटोमेटिकली मीटर से मेंटेनेंस कटता है बेसिकली आज के डेट पे, तो वो मेंटेनेंस में पैसा जाता है। वो जाने के बाद भी बिल्डर से आज के डेट पे कंप्लीट मेंटेनेंस नहीं हो पाती, हम इशूज देख ही रहे हैं। लेकिन अगर जो जा रहा है उसमें और भी कमी आएगी फर्दर, ऑटोमेटिकली मेंटेनेंस नहीं कटेगा, तो बेसिकली सोसाइटी के क्या हालात होंगे। अगर सोसाइटी के हालात डिग्रेड हुए तो मेरे फ्लैट की वैल्यू कहाँ जाएगी। मैं रोज़ रोज़ फ्लैट चेंज करता रहूँगा क्या ज़्यादा? मैं रोज़ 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 सोसाइटी चेंज करके नए नए फ्लैट नहीं खरीद सकता। सो एज एन इंडिविजुअल ये मेरा अधिकार है ये जानने का कि भाई मेरे फ्लैट की मेंटेनेंस कैसी रहेगी, कौन इंश्योर करेगा कि कैम ऑटोमेटिकली जो है कैलकुलेट हो रहा है। फिफ्टी परसेंट टेनेंसी है हमारी सोसाइटी के अंदर, कौन इंडिविजुअली जा जाके एक एक घर से कैम कलेक्ट करेगा। So this is another question, another open question. Number three, as a consumer मुझे एनपीसीएल ने टाइमली नोटिस नहीं दिया।
आप लास्ट मिनट नोटिस देके हमको बोल रहे हो आप मीटिंग में आ जाओ, हम जनवरी फ़र्स्ट वीक में सेकंड वीक में ये सब कर देंगे। And there there are so many things right आप अगर कोई चीज़ चेंज करने की बात कर रहे हो, आज मैं कनेक्शन टाइप ए पे हूँ, आप बोल रहे हो बी पे जाओ, बी के benefits in comparison to A A आप बता नहीं रहे हो और आप बोल रहे हो आप इसको फटाफट कर दो। दूसरा एक रूल था एनपीसीएल का कि 51 परसेंट जो लोग हैं वो बोलें कि भाई हमें जो है एनपीसीएल के मल्टी पॉइंट कनेक्शन के ऊपर जाना है, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। ये रूल अभी रिसेंटली फिर से चेंज हो चुका है। इस रूल में अब ये बोल रहे हैं कि 51 परसेंट लोग ना बोलेंगे तो हम नहीं करेंगे, अदरवाइज हम करेंगे, which is totally wrong. As a consumer मेरे बहुत सारे राइट्स हैं और आप कोई स्टेट को स्टेट ए से बी में चेंज कर रहे हो जिससे मुझे इंपैक्ट आ रहा है, तो मेरे मेरा ये सब सवालों पे जवाब जानने का पूरा अधिकार है। और मेरा एक और आखिरी पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट, बहुत सारी जगह एनपीसीएल ने इस तरह की मीटिंग्स की हैं और सब सोसाइटियों को चेंज करने के लिए बोला है इसको मल्टी पॉइंट मीटर कनेक्शन में, बट क्या ऐसे हालात हैं कि बहुत सारी सोसाइटियां आज मल्टी पॉइंट पे जा रही हैं? हमें ये देखना चाहिए कि, और ये एनपीसीएल से भी पूछा हमने, कितनी सोसाइटीज मल्टी पॉइंट पे जाना चाहती हैं वर्सेस जो नहीं जाना चाहती। क्योंकि मुझे जो लगता है, जितने लोगों को मैं जानता हूँ, जितनी सोसाइटीज मैंने आसपास में स्टडी की हैं, उनमें मैं ज़्यादातर लोग ये सोसाइटीज़ जो है ये इन्हीं सारे इश्यूज़ की वजह से मल्टी पॉइंट पे नहीं जाना चाह रहे। बट ये सारे मेरे अपने पर्सनल व्यूज़ हैं, आपको बिल्कुल बायस नहीं करना चाहता, बट चाहता हूं इस लेवल की वर्किंग, इस लेवल का थॉट प्रोसेस जो मैंने बिल्ड किया है वो आप भी बिल्ड करें, और एक बार अगर हम सब इस पे एजुकेटेड हो जाएं और हमें कंसेंसस से डिसीजन लेना हो तो हम इसके ऊपर वोट कर पाएं। Thank you very much.